हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका money magic में। बात करेंगे Indiabulls housing finance limited. अच्छी खासी आज स्टॉक में आपको तेज़ी देखने को मिली है चार परसेंट के आसपास अब तक। तो वीडियो में बात करेंगे कंपनी से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट की। वीडियो काफ़ी छोटा रहने वाला है, आप अंत तक ज़रूर देखें। सबसे पहले अगर हम बात करें इनकम ग्रोथ की, तो कंपनी की इनकम आप देख सकते हैं यहाँ पे डिक्लाइन आपको देखने को मिल रहा है। तो कंपनी की इनकम कंटिन्यू कम हो रही है, प्रॉफिट कंपनी का कम हो रहा है, आर ओ कंपनी का कंटिन्यू घट रहा है, अभी सात परसेंट के आसपास रह गया है। आर ओ सी कंपनी का कंटिन्यू यहाँ पे कम हो रहा है। इसके अलावा next promoter holding, promoter holding जहाँ सितंबर 2021 तक 21 परसेंट बाईस परसेंट के बीच थी, वो अभी लगभग 10 परसेंट से भी कम यहाँ पे रह गई है। लिमिटेशन में अगर आप देखोगे प्रमोटर होल्डिंग कम हो रही है, जो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है वो भी कम हो रहा है। Company poor profit growth deliver कर रही है, पुअर इनकम ग्रोथ यहाँ पे पिछले तीन साल से डिलीवर कर रही है। बात करें रिजर्व की, तो लगभग दिसंबर 2021 तक का ये आंकड़ा है। रिजर्व कंपनी के पास 15,300 करोड़ का है, लेकिन बोरोइंग सत्तावन हज़ार सात सौ चालीस करोड़ के आसपास। तो बोरोइंग जो सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर है कंपनी में, जहाँ मार्च 18 में बोरोइंग एक लाख चार हज़ार दो सौ सत्रह करोड़ के आसपास थी, वो कंपनी ने अब लगभग आधी कर दी है। तो बोरोइंग यहाँ पे कंपनी अपनी कंटिन्यू कम कर रही है और जो रिजर्व है वो कंपनी ने हालांकि इसी रेंज में मेंटेन किया हुआ है। रिजर्व कंपनी ने अपना घटा रही है न बढ़ा रही है, लेकिन बोरोइंग यहाँ पे कंपनी कंटिन्यू कम करती आ रही है। तो फॉर long term अगर आप ओवरव्यू अगर इस स्टॉक का देखोगे तो फंडामेंटल कंपनी के इतने खास नहीं है, बिलो एवरेज है। प्रॉफिट कंपनी का घट रहा है, सेल्स कंपनी की यहाँ पे घट रही है, प्रमोटर होल्डिंग भी यहाँ पे कंपनी की घट रही है, आर ओ भी कंपनी का कम है, आर ओ सी भी कंपनी का कम है। तो ये सारी चीज़ें कंपनी के पक्ष में नहीं जा रही है। लेकिन एक चीज़ जो सबसे अच्छी लगी इस कंपनी को लेकर बैलेंस शीट में, कि कंपनी ने अपना रिजर्व मेंटेन किया है। कंपनी अपना रिजर्व न तो घटा रही है और न ही बढ़ा रही है, लेकिन जो बोरोइंग है वो कंपनी ने काफ़ी हद तक कम किया है और बोरोइंग कंपनी अपना जो कर्जा है उसको कंटिन्यू यहाँ पे कम करती आ रही है। ये सबसे पॉजिटिव साइन है कंपनी को लेके फॉर long term. आने वाले टाइम में यदि यहाँ पे कंपनी डेप्ट फ्री होती है, सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि यदि आप long term के लिए जाना चाहते हो तो ऐसी क्या चीज़ें हैं। तो पहली बात कि कंपनी डेप्ट फ्री हो कम से कम, अगर और नेक्स्ट क्वार्टर में यहाँ पे कंपनी अपना कर्जा कम करती है और इसके अलावा यह रिजर्व भी कंपनी का बढ़ता है तो ये सबसे पॉजिटिव साइन होगा। और इसके अलावा कोविड के कारण हालांकि बिजनेस काफ़ी इफेक्ट हुए तो पिछले दो तीन साल के अंदर, तो कंपनी रिकवरी करती है और जो अपना बिजनेस है वो कंपनी का इम्प्रूव होता है, प्रॉफिट वगैरह बढ़ता है, सेल्स वगैरह बढ़ती है, तो वो भी कोई इश्यू नहीं है long term के लिए यहाँ पे। तो जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि कंपनी के आने वाले टाइम में बैलेंस शीट सुधरनी चाहिए, अच्छा प्रॉफिट बनना चाहिए और अच्छी सेल्स बननी चाहिए, तब आप इस स्टॉक को long term के लिए देख सकते हो। हालांकि एंट्री बनाने के लिए बहुत ही थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी में आप इस स्टॉक को खरीद सकते हो, ताकि आने वाले टाइम में इसमें अगर गिरावट हो तो आप इजीली एवरेज कर सकते हो। यदि आप अब पाँच शेयर लेते हो और आने वाले टाइम में गिरावट होती है तो आप इसको इजीली एवरेज कर सकते हो। तो इस स्टॉक के बारे में आप अपने financial advisor से सलाह ले सकते हो। Thank you, keep supporting.